Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
तो सबसे पहले हम SMPS से निकल रही इस 24 पिन केबल को लगा लेते हैं इस मदरबोर्ड में। ये कहाँ लगेगा मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इस मदरबोर्ड में यहाँ पर आप देख सकते हैं 24 पिन का सॉकेट दिया गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक 24 पिन का सॉकेट है। इसी सॉकेट में आपको इस केबल को लगाना है। तो एज you can see हमने इस मदरबोर्ड में 24 पिन केबल को लगा लिया है। अब इस 4 पिन की केबल को आपको लगाना है मदरबोर्ड के इस वाले पोर्ट में। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस वाले पोर्ट में आपको इस SMPS से निकल रही 4 पिन केबल को लगाना है। अब हम इस कैबिनेट में से निकल रही USB 3.0 की केबल को लगा लेते हैं इस मदरबोर्ड में। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक सॉकेट है USB 3.0 का, इसी सॉकेट में आपको इस केबल को लगाना है। तो हमने USB 3.0 की केबल को हमने इस मदरबोर्ड में लगा लिया है। तो गाइस अब हम इस फ़ैन को भी लगा लेते हैं जो हमको इस कैबिनेट के साथ प्री इंस्टॉल्ड मिला है। अब हम इस कैबिनेट में हार्ड डिस्क को लगा लेते हैं। तो इस हार्ड डिस्क को आपको इस कैबिनेट के यहाँ पर लगाना होगा। यहाँ पर बॉटम में आप देख सकते हैं यहाँ पे स्पेस है हार्ड डिस्क लगाने के लिए। इस प्रकार से आपको इस हार्ड डिस्क को लगा लेना है। अब इस हार्ड डिस्क में आपको SMPS से देना होगा पावर। तो ये है SMPS की केबल, तो जो हम इस हार्ड डिस्क में लगाएंगे। तो आपको इस प्रकार से इस हार्ड डिस्क में दे देना है पावर। अब हमको इसमें लगानी होगी साटा केबल। तो ये साटा केबल हमको इस मदरबोर्ड के साथ ही फ्री मिली है। तो अब आपको साटा केबल के एक एंड को कनेक्ट करना है इस हार्ड डिस्क के साथ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने हार्ड डिस्क में दे दिया है पावर SMPS से, और इस हार्ड डिस्क को हमने कनेक्ट कर लिया है साटा केबल के साथ। और इस दूसरे एंड को हमको लगाना होगा मदरबोर्ड के साटा पोर्ट में। मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे लगाना है आपको। तो हम इस हार्ड डिस्क को दोबारा से इस कैबिनेट में इंसर्ट कर लेते हैं। तो अब गाइज हम इस साटा केबल के दूसरे एंड को मदरबोर्ड में लगा लेते हैं। तो सबसे पहले हम इस केबल को यहाँ से इंसर्ट कर लेते हैं कैबिनेट के अंदर। अब आपको इस साटा केबल के दूसरे एंड को इस साटा पोर्ट में लगा लेना है। तो एज you can see हमने इस साटा केबल को इस मदरबोर्ड में लगा लिया है। तो guys as you can see हमने इस हार्ड डिस्क को लगा लिया है और अब हम लगाएंगे इस SSD को। ये SSD आपको कैसे लगाना है मैं आपको बता देता हूँ। तो जैसे आपने इस हार्ड डिस्क को लगाया सेम सेम उसी स्टेप से आपको इस SSD को भी लगाना है। सबसे पहले आपको इस SSD में देना होगा पावर। यहाँ पर आपको इसको कनेक्ट करना होगा SMPS के साथ।
तो इस SSD में पावर देने के बाद आपको इसमें साटा केबल लगाना होगा। तो एज you can see हमने SSD में पावर दे दिया है और SSD में हमने साटा केबल के एक एंड को लगा लिया है और दूसरे एंड को हम लगा लेंगे मदरबोर्ड के साथ। तो गाइस हमारा budget gaming pc लगभग रेडी है। अब हम इस कैबिनेट में से निकल रही फ्रंट पैनल केबल को लगाएंगे इस मदरबोर्ड में। तो इन फ्रंट पैनल केबल को लगाने के लिए आपको हेल्प लेनी होगी इस क्विक इंस्टॉलेशन गाइड की। तो इसको अगर आप ओपन करेंगे तो इस चार्ट को फॉलो करके आपको इन फ्रंट पैनल की केबल को लगा लेना है इस मदरबोर्ड में। तो चलिए गाइस लगा लेते हैं हम इन फ्रंट पैनल की केबल को मदरबोर्ड में। हमको इन सभी फ्रंट पैनल की केबल को लगाना है इस मदरबोर्ड में। तो सबसे पहले हम इस ऑडियो की केबल को लगा लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है एच डी ऑडियो। तो ये ऑडियो की केबल अब हम लगा लेते हैं इस मदरबोर्ड में। तो गाइस मदरबोर्ड के एकदम एज में ही यहाँ पर आप देख सकते हैं एक स्लॉट दिया गया है एच डी ऑडियो वन। तो इसी स्लॉट में हमारी ये ऑडियो केबल लगेगी। तो हम इस ऑडियो की केबल को लगा लेते हैं मदरबोर्ड में। तो as you can see guys हमने फ्रंट पैनल में से निकल रही ऑडियो केबल लगा लिया है इस मदरबोर्ड में। अब हम इस यूएसबी की केबल को लगा लेते हैं। तो यहाँ पर आप एक स्लॉट देख सकते हैं जिस पे लिखा है यूएसबी वन। तो हम इस स्लॉट में इस यूएसबी केबल को लगा लेते हैं। तो एज you can see हमने ऑडियो केबल और यूएसबी केबल लगा लिया है इस मदरबोर्ड में। अब हम इन केबल को लगा लेते हैं। तो इन केबल में यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे इन केबल के ऊपर यहाँ पे कुछ लिखा है जैसे H D D L E D plus minus, reset switch, power switch, power L E D plus, power L E D minus. तो हमको इन केबल को लगाने के लिए हमको हेल्प लेनी पड़ेगी इस क्विक इंस्टॉलेशन गाइड की, जो अभी मैंने आपको दिखाया। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे एकदम एज में ही यहाँ पर एक स्लॉट दिया गया है जिस पे लिखा है पैनल वन। तो इस पैनल वन के स्लॉट में ही हमारी ये सभी केबल लगेगी। इसमें आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे कुछ नाइन पिन दिए गए हैं, तो इन्हीं पिन के अंदर हमको इन केबल को लगाना होगा। तो एक एक करके हम इन केबल को लगा लेते हैं। तो सबसे पहले हम लगा लेते हैं इस H D D plus minus cable को। आपको सिर्फ गाइस इस चार्ट को फॉलो करना है जो हमको यूज़र मैनुअल के साथ मिला है। उस चार्ट को फॉलो करके आपको इन सभी केबल को लगा लेना है। तो as you can see guys हमने इस कैबिनेट में से निकल रही सभी केबल को इस मदरबोर्ड में लगा लिया है। तो चलिए गाइस अब हम इस पीसी को ऑन करके देखते हैं कि हमारा पीसी प्रॉपरली वर्क कर रहा है कि नहीं। तो गाइस हमारा budget gaming pc बिल्कुल रेडी है। हमने इस सीपीयू को कनेक्ट कर लिया है हमारे Monitor के साथ with the help of VGA cable. तो चलिए गाइस अब हम इस पीसी को ऑन करके देख लेते हैं।
तो as you can see guys हमारा pc यहाँ पे प्रॉपरली वर्क कर रहा है। यहाँ पे ए एस रॉक की ब्रांडिंग आ चुकी है। तो अभी तक गाइस मैंने इस सीपीयू में कीबोर्ड माउस नहीं लगा है, तो अभी मैं इसमें कीबोर्ड और माउस लगा लेता हूँ ताकि मैं आपको बायोस दिखा सकूँ इस pc का। तो गाइस इन सभी कंपोनेंट्स का परचेजिंग लिंक मैं आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन और साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में शेयर कर दूंगा। उस लिंक की मदद से आप इन सभी कंपोनेंट्स को वन क्लिक में परचेज कर पाएंगे। तो चलिए गाइस अब मैं इसमें कीबोर्ड भी अटैच कर लेता हूँ। तो as you can see guys हमारा ये budget gaming PC properly work कर रहा है। यहाँ पर हमने इस pc का बायोस ओपन किया है। बायोस ओपन करने के लिए आपको F2 की को कॉन्टीन्यूसली प्रेस करना है। यहाँ पर गाइस आप देख सकते हैं हमने AMD RYZEN 5 3400G processor का इस्तेमाल किया है और इसमें रेडॉन वेगा के इंटरनल ग्राफिक्स है, वो सभी डिटेल आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इसमें हमने 8GB RAM का यूज़ किया है DDR4। आप सभी डिटेल इस बायोस में देख सकते हैं। तो जैसे कि गाइस मैं आपको बता रहा था कि with the help of this motherboard you can overclock your processor and you also can overclock your RAM as well. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर ओवरक्लॉकिंग का ऑप्शन है। यहाँ पर आप प्रोसेसर भी ओवरक्लॉक कर सकते हैं और रैम को भी ओवरक्लॉक कर सकते हैं। तो यहाँ पर गाइस आप देख सकते हैं हमारे budget gaming pc बिल्कुल प्रॉपरली वर्क कर रहा है। अभी मैंने इस pc का बायोस ओपन कर रखा है। अब आपको बस इस pc में विंडोज़ को इंस्टॉल करना है। विंडोज़ इंस्टॉल करते ही आपका pc बिल्कुल रेडी टू गो हो जाएगा, बिल्कुल चालू हो जाएगा आपका pc। आपको इस pc में विंडोज़ कैसे इंस्टॉल करना है इस पर मैं पहले से ही एक वीडियो बना चुका हूँ। आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं जिसमें मैंने बताया है किस प्रकार से आप एक न्यूली असेंबल्ड pc में आप विंडोज़ 10 प्रो इंस्टॉल कर सकते हैं। तो गाइस आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा ये budget gaming pc बिल्कुल प्रॉपरली वर्क कर रहा है। बहुत जल्द गाइस मैं आपके लिए इस budget gaming pc का गेमिंग ओवरव्यू भी लेकर आऊँगा, जिसमें मैं GTA 5, PUBG PC सभी गेम में आपको खेल के दिखाने वाला हूँ कि इस pc का कैसे परफॉर्मेंस रहने वाला है। तो हमारी आने वाली वीडियोस देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को अभी कभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिए, ताकि जब भी हम कोई वीडियो पब्लिश करें सबसे पहले आप हमारी वीडियो देख सके। तो गाइस मैं आपको दोबारा से बता देता हूँ, इन सभी कंपोनेंट्स का परचेजिंग लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन और साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में शेयर कर दिया है। उस लिंक पर क्लिक करके गाइस आज की इस वीडियो में मैंने जितने भी कंपोनेंट्स का इस्तेमाल किया है वो सभी कंपोनेंट आप वन क्लिक में परचेज कर पाएंगे। तो यहाँ पर गाइस आप देख सकते हैं हमारा pc यहाँ पे बूट हो चुका है और हमारा pc यहाँ पे बिल्कुल प्रॉपरली वर्क कर रहा है। आप pc की पूरी स्पेसिफिकेशन देख सकते हैं। तो गाइस आज के इस वीडियो में सीखा कि आप खुद से कैसे एक budget gaming pc assemble कर सकते हैं।
That's it दोस्तों, आई होप आज के वीडियो आप सभी के लिए जरूर हेल्पफुल होगी और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक और अपने सभी दोस्तों को शेयर जरूर कीजिएगा। दोस्तों अगर आपके कोई भी सुझाव है इस वीडियो के रिगार्डिंग तो आप इस वीडियो के नीचे देखे कमेंट सेक्शन में अपने वैल्यूएबल कमेंट्स जरूर कीजिएगा। और दोस्तों अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो आप अभी कभी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपको इस वीडियो के नीचे देखे लाल कलर के सब्सक्राइब का बटन को अभी कभी दबा देना है और आप सब्सक्राइब करने के बाद आप बेल आइकन को भी जरूर दबा दीजिएगा ताकि सबसे पहले आप हमारी वीडियो देख सकें। तो दोस्तों नमस्कार।